हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे फलाफल के चीले, जो ज़ीरो ऑयल में बनने वाला है, delicious, super healthy and tasty. तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक बाउल मैंने यहाँ पे chole लिया था, उसको गुनगुने पानी में भिगो के रखा था सात से आठ घंटे। तो ये डबल साइज़ में हो चुके हैं। अब इसको मैंने मिक्सर ग्राइंड में ले लिया है, इसको बॉईल नहीं किया है, इसी कंडीशन में इसको ले लिया है। उतना ही एक बाउल मैंने इसमें dhaniya डाला। धनिए को अच्छे से वॉश करके यूज़ करना है, थोड़े डंठल भी चले जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर मैंने यहाँ पे green chilli, garlic और ginger लिया, थोड़ा थोड़ा ही लिया है, एक एक आप अपने हिसाब से उसमें डाल सकते हो। एक चम्मच मैंने यहाँ पे ज़ीरा डाला था और थोड़ी आधी चम्मच जितनी मैंने Black Pepper डाला था। इन सबको मैंने मिक्सर ग्राइंडर में एक गिलास पानी में, यानी अभी मैंने थोड़ा ग्लास पानी डाला है, फिर इसको आधा मैंने मिक्सी में ग्राइंड किया, यानी हमें हाफ हाफ चलाना है, पूरा एक साथ में हमें नहीं मिक्सी में ग्राइंड करना है। ये मैंने हाफ चलाया, फिर और थोड़ा पानी लिया और, और उसकी फ़ाइन पेस्ट मैंने बना ली। यहाँ पे हमें फलाफल नहीं बनाना है, इसलिए हमें थोड़ी पेस्ट के रूप में बैटर जैसा चाहिए। ये देखिए इस तरह से। फलाफल के चीले फाइबर एंड प्रोटीन से भरपूर होते हैं, तो अगर हम वेजिटेरियन हैं मेरी तरह तो ये बेस्ट सोर्स है प्रोटीन और फाइबर का अपने डाइट में ऐड करने के लिए। ये फलाफल के बैटर को हमने एक बर्तन में निकाल दिया और क्योंकि हम चीला बना रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच besan लिया है। उसको भी अच्छे से इस बैटर में मिक्स कर देंगे ताकि चीला जब हम बनाएं तो उसका शेप बने चीले जैसा। Besan को डाला है, besan भी काफ़ी हेल्दी रहता है। फिर मैंने यहाँ पे सूखे मसाले किए, जैसे कि नमक, मिर्च, dhaniya powder, थोड़ा सा अगर आप चाहो तो इसमें garam masala भी डाल सकते हो। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे हल्दी डाली है और इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। अगर ये बैटर आपको थिक लगे तो थोड़ा पानी इसमें ऐड कर दीजिए और चीले जैसा बैटर बना दीजिए। बैटर को अब हम 10 मिनट के लिए रेस्ट कराएंगे, तो ढककर मैंने यहाँ रख दिया है। अब हम उसके चीले उतारेंगे। तो चीले के लिए मैंने यहाँ पे पैन गरम कर दिया है। पाँच मिनट तक पैन को अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए। ज़ीरो ऑयल, यहाँ पे ऑयल कुछ भी नहीं डालना है, बस इस तरह से पैन गर्म हो जाए फिर हम इसके चीले उतारेंगे। दोनों साइड दो दो मिनट तक अच्छे से उसे पकाना है और इस तरह से हमारे चीले रेडी कर देने हैं। चीले को खाने का भी बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है। अगर आप ये बच्चों को खिलाना चाहते हो तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रूप में खिला सकते हो, जैसे कि हम फ्रैंकी बनाते हैं। मैं इसमें मेयोनीज़, केचप डाला था, फिर मैंने उसके ऊपर ग्रेटेड paneer डाला था और थोड़ा सा चाट मसाला, और उसको अच्छे से फ्रैंकी के रूप में रोल करके उनको खिलाया था। वो बहुत ही टेस्टी लग रहा था। या फिर हम सिंपल तरीके से भी खा सकते हैं इसको, दही में थोड़ा सा मिर्च लगाकर और देसी स्टाइल से खाओ। आप कोई भी स्टाइल से खाओ, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी है, तो ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप किस कंट्री से हमें देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताना। Like, share and subscribe for more recipe. Thank you so much.